Hello students, welcome to my nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग pharmaceutical chemistry का चैप्टर नंबर 2 लेक्चर नंबर 9 जो कि volumetric analysis से है, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं redox titration, है ना। इस redox titration में भी हम लोग कई तरीके की होती हैं, दो पे फोकस करेंगे। पहला है हमारा permagnate titration, इसी को हम लोग परमैग्ने, permagnometry titration भी कहते हैं, और एक आयोडोमेट्री, आयोडीमेट्री, उसके बारे में हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। फिलहाल आज हमारा फोकस रहेगा redox titration होता क्या है और उसमें permagnate titration क्या चीज है। तो आओ स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना redox titration, ठीक है। तो देखो क्या कह रहा है ये रिडॉक्स रिएक्शन। रिडॉक्स रिएक्शन क्या होते हैं, या redox titration से पहले हमको रिडॉक्स रिएक्शन समझने पड़ेंगे। रिडॉक्स रिएक्शन क्या होते हैं? तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, रिडॉक्स ये दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, ठीक है ना, रेड और ऑक्स, ठीक है। This is reduction and this is oxidation. कोई भी ऐसी रिएक्शन, बल्कि यूं कहें कि कोई भी रिएक्शन ऐसी है, इस ऐसी नहीं होती है जिसमें oxidation reduction ना हो, या फिर यूं कहें रिएक्शन जिसमें reduction और oxidation होता है, ठीक है। अगर reduction होगा तो oxidation पक्का होगा, अगर oxidation होगा तो reduction पक्का होगा। बिना ऐसी कोई भी रिएक्शन नहीं है जिसमें reduction हो oxidation ना हो, या oxidation हो और reduction ना हो, ठीक है ना, दोनों एक साथ होती हैं। तो <coughs> आखिरकार इसको हम समझें कैसे, रिडॉक्स reduction क्या है, oxidation क्या है, और समझने की कोशिश करते हैं। तो इसके दो कॉन्सेप्ट हैं। पहला है क्लासिकल आइडिया, या इसको हम लोग ओल्ड कॉन्सेप्ट भी कहते हैं। ओल्ड कॉन्सेप्ट से क्या मतलब है, जिसको हम बड़ा सिंपल कहते थे, अच्छा oxidation इसका मतलब ऑक्सीजन का जुड़ जाना। हम कहते हैं जिसके साथ ऑक्सीजन जुड़ गया वो ऑक्सीडाइज हो गया। Simple concept. The term oxidation is defined as the addition of oxygen. सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट आया था उसमें हम सिंपली बात बोलते थे ऑक्सीजन जुड़ गया तो oxidation हो गया। लेकिन फिर धीरे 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 इसकी परतें खुली और, और अंदर चीजें हमें समझ में आई कि oxidation में और क्या क्या चीजें होती हैं। हमने देखा अगर एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट कौन होते हैं, जो पीरियोडिक टेबल के, पीरियोडिक टेबल याद है, ये जो इधर होते हैं ना, ये एस और ये पी ब्लॉक और ये डी ब्लॉक है ना, नीचे क्या होता है एफ ब्लॉक, याद आ रहा है। तो एस पी, ये जो पी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं इनको हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, जिसमें कि ग्रुप नंबर 17 सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं। तो या तो ऑक्सीजन जुड़ जाए या कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जुड़ जाए, है ना, किसी सब्सटेंस में, या removal of hydrogen, hydrogen remove हो जाए, या कोई इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट जुड़ जाए, यानी कि एस ब्लॉक का एलिमेंट क्या हो जाए, निकल जाए। यहां पे तो ध्यान रखना, रिमूवल है और ये एडिशन है।
किसके एडिशन पे? ऑक्सीजन और इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के एडिशन को oxidation कहा जाएगा, या हाइड्रोजन और इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट के रिमूवल को oxidation कहा जाएगा। दोनों ही चीजें हैं। देखो समझते हैं यहां पर सी एच फोर बड़ा कॉमन है, मीथेन ऑक्सीजन के साथ जब रिएक्ट करता है तो क्या बनता है? सी ओ टू और एच टू ओ, वाटर। तो देखो यहां कार्बन है, सी के साथ कौन जुड़ गया? ओ। सी के साथ कौन जुड़ गया? ओ। तो क्या हो गया ये? oxidation. ये मैग्नीशियम है, इसके साथ कौन जुड़ा? फ्लोरीन, जो कि ग्रुप 17 का एलिमेंट है। तो ये क्या हो गया? ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हो गया। तो इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जब मैग्नीशियम जुड़ गया तो इसके साथ क्या हो गया? इसका oxidation हो गया, ठीक है ना। इसका जस्ट उल्टा reduction, ठीक है। आओ देखते हैं। The term reduction has been broadened these days to induce removal of oxygen या इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट। इसका उल्टा कर दें, ऑक्सीजन को रिमूव कर दें या इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट को रिमूव कर दें या ऐड कर दें हाइड्रोजन को या इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट को फ्रॉम ए सब्सटेंस और एडिशन ऑफ हाइड्रोजन और electropositive element to a substance. तो देखो यहां पे हम साफ साफ कह सकते हैं क्या हो रहा है। यहां देख सकते हैं इसके साथ क्या जुड़ रहा है, ये मैग्नीशियम जो कि एक इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट है, ठीक है ना, यानी कि फ्लोरीन का reduction हो रहा है, मैग्नीशियम का oxidation हो रहा है, दोनों साथ साथ कहलाई जाती हैं, एक साथ होती हैं। तो देख सकते हैं मरकरी से ऑक्सीजन बाहर निकल गया, reduction हो गया, C H two C H two, ठीक है ना, हाइड्रोजन जुड़ा तो H three, C H three और सी एच थ्री, यानी कि इसमें एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हो गया है। H G C L two plus tin chloride, यहां से क्या बन गया, H G C L two plus S N C L four. तो यहां पर हम लोग देख पा रहे हैं, हम्म, H G C L two, यहां पर क्या हो गया है, हम्म, सी एल टू और टिन क्लोराइड। एक्चुअली ये थोड़ा सा गलत हो गया, यहां पर होना चाहिए था मरकरी, ठीक है ना। इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट का बाहर निकलना, तो वो क्या हो जाएगा, क्या कहलाएगा, reduction कहलाएगा, ठीक है ना। ये सी एल और ये सी एल दोनों मिलकर क्या बन जाएगा, सी एल फोर, यहां पर ये नहीं आएगा। क्लियर है। मरकरी, ठीक है, मरकरी अलग हो गया, सी एल टू अलग हो गए, तो ये क्या, क्या कहलाएगा हमारे पास, आ, क्या हो गया, इसका reduction हो गया। तो दो तरीके, ये पुराना concept oxygen electronegative element, hydrogen और इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट के रिस्पेक्ट में इनका जुड़ना और निकलना, this is the old concept. But आज के टाइम पे इसका भी इस्तेमाल होता है, बट हम लोग जो titration करते हैं उसमें जो होता है हमारा इलेक्ट्रॉन का कॉन्सेप्ट आता है, ठीक है। क्या कह रहा है, it was soon realised that oxidation and reduction always occur simultaneously. जल्दी ही रियलाइज किया गया कि ये दोनों साथ साथ होते हैं। Hence word redox was coined for this class of chemical reaction. इसीलिए इस टाइप की रिएक्शन के लिए एक टर्म डाला गया that is called redox. ऐसी रिएक्शन जिसमें reduction और oxidation साथ साथ में हो रहा है। ये तो हो गया ओल्ड कॉन्सेप्ट। आते हैं अपने लेटेस्ट कॉन्सेप्ट पे जो कि है इलेक्ट्रॉन बेस्ड। अब देखो जरा यहां पर बहुत कायदे से इधर ध्यान दो, ये सोडियम, ठीक है, सॉलिड फॉर्म में, जब ये यहां गया तो सबको पता है ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, ठीक है ना। यहां पे सोडियम के दो, दो एटम है, एक Na और एक Na। इसने भी एक इलेक्ट्रॉन लूज किया, इसने भी एक इलेक्ट्रॉन लूज किया, कितने इलेक्ट्रॉन लूज कर गया, दो इलेक्ट्रॉन। Cl ने, यहां पे Cl कितने हैं, Cl और Cl, दो Cl हैं, इन दोनों Cl ने एक एक इलेक्ट्रॉन को ले लिया, तो इस क्या कर लिया इसने, गेन ऑफ टू इलेक्ट्रॉन। जब रिएक्शन होगी सेम टाइम पर एक एटम इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, एक एटम इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, ध्यान रखना। अब ऑक्सीजन के साथ की बात कर लें, ठीक है, ऑक्सीजन के साथ देख सकते हैं क्या बना ये Na2O, तो यहां पे भी क्या है, दो Na है, ये दोनों ही अपने अंदर से एक एक इलेक्ट्रॉन को लूज करेंगे, और ऑक्सीजन के कितने हैं यहां पर, आ, ऑक्सीजन जो है यहां पर क्या करेगा मेरे पास, ये बैलेंस नहीं है अभी, ठीक है, इसको देखते हैं हम लोग। ये ऑक्सीजन है, यहां पर क्या है, O, ठीक है ना, और यहां से जो दो इलेक्ट्रॉन निकले, एक यहां से और एक यहां से, ये इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन ने ले लिए, तो क्या आ गया यहां पर टू माइनस, तो गेन ऑफ टू इलेक्ट्रॉन और लॉस ऑफ टू इलेक्ट्रॉन, ठीक है, बात समझ में आ रही है। गेन ऑफ टू, बैलेंस नहीं अभी, loss of two electron, gain of two electron. अब यहां देख लें, ये सोडियम, ये सल्फर, अगेन यहां पर क्या हुआ, लॉस ऑफ टू इलेक्ट्रॉन और सल्फर ने गेन कर लिया। तो हर बारी इलेक्ट्रॉन का लॉस और गेन होता है कोई भी रिएक्शन जब होती है। तो जब भी इलेक्ट्रॉन का लॉस और गेन एक साथ होता है तो उन रिएक्शंस को हम लोग क्या कहते हैं, रिडॉक्स रिएक्शंस कहते हैं। क्या कहते हैं, रिडॉक्स रिएक्शन। इलेक्ट्रॉन का लॉस और गेन होना रिडॉक्स के अंदर काउंट किया जाता है आज के नए कॉन्सेप्ट के हिसाब से। अब इसको समझ लेते हैं कब रिडॉक्स कहलाएगा और कब ऑक्सीडाइज कहलाएगा। Half reaction that involve loss of electrons are called oxidation. Loss of electron oxidation, ठीक है। हाफ रिएक्शन, हाफ रिएक्शन मतलब आधी रिएक्शन। देखो आधी रिएक्शन, एक, एक रिएक्शन ये रही, एक रिएक्शन ये रही। This is the half reaction, this is half reaction. इसको तोड़ करके दो पार्ट में लिखना सीखा होगा क्लास इलेवेंथ में, है ना। इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं, अगर ध्यान होगा तो Na को Na plus और यहां सल्फर को एच टू माइनस, है ना। दो रिएक्शन में तोड़ लिया इसे, एक reduction अलग, oxidation अलग, ठीक है ना। तो हमने क्या किया, जो पार्ट इसका आधा रिएक्शन जहां पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है उसको हम कहते हैं oxidation हो रहा है, जहां गेन हो रहा है, इन्वॉल्व गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, उसको हम लोग क्या कहते हैं, reduction रिएक्शन, ठीक है ना। अब यहां पर ये तुम लोगों को ध्यान रखना है लॉस, ठीक है ना। अब लॉस यहां पे समझ सकते हो, जैसे L है और ये O है, इन दोनों को साथ ले लो, एक शब्द याद रख लो, लॉस में लॉस और ये क्या हो गया, oxidation. लॉस होने का मतलब क्या हो जाएगा, oxidation. लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब oxidation, तो LO। दूसरा क्या हो रहा है, गेन हो रहा है, तो गेन में क्या हो जाएगा, reduction हो जाएगा। सिंपल एक याद रख लो, लॉस से LO, दूसरा वाला इसका उल्टा हो जाएगा। बात समझ में आ रही है। तो यहां पे देखो जब भी oxidation हो रहा है प्लस का चार्ज क्रिएट होता है, जब भी reduction होता है एक माइनस का चार्ज, क्योंकि उसने इलेक्ट्रॉन ले लिया है, तो जब इलेक्ट्रॉन ले लेंगे तो मैं कैसा हो जाऊंगा, नेगेटिव हो जाऊंगा। जब इलेक्ट्रॉन दे दूंगा तो कैसा हो जाता हूं, पॉजिटिव हो जाता हूं। इसने इलेक्ट्रॉन दे दिया ये पॉजिटिव हो गया, इसने इलेक्ट्रॉन ले लिया तो ये नेगेटिव हो गया। बात समझ में आ रही है।
अब यहां पर कुछ टर्म्स हैं जो हमको समझ लेने हैं बेसिक से। Oxidation, loss of electron by any species, किसी के भी द्वारा इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा तो oxidation कहलाएगा। अब यहीं से दूसरा टर्म आता है oxidising agent. पकड़ लो इन दोनों को। देखो ये oxidation oxidation ये कंफ्यूज करता है। Oxidising agent is acceptor of electron, बच्चा यहीं कंफ्यूज हो जाता है। देखो एजेंट कौन होते हैं? जो काम करवाते हैं, जो काम करवाते हैं। अगर इसने लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन किया है तो ये इलेक्ट्रॉन को लॉस कर रहा है, है ना। एक उदाहरण ले लेते हैं हम लोग, ए प्लस बी गिव्स, है ना, या सिंपल सा हम उठा लेते हैं, इसको छोड़ते हैं, हम यहीं से एक रिएक्शन उठा लेते हैं, ये उठा लेते हैं ना, simple simple, N A plus C L two क्या हो गया ये एन ए सी एल, है ना। बैलेंस करेंगे तो यहाँ पे टू आ जाएगा, ये टू है तो यहाँ टू आ जाएगा, बात की बात है। अब देखो एक स्पीसीज ये इलेक्ट्रॉन को क्या कर रही है, लूज कर रही है, लॉस, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो ये क्या हो गया, ऑक्सीडाइज हो गया। जब ये इलेक्ट्रॉन देगा तब ना क्लोरीन इलेक्ट्रॉन लेगा। हम यानी, यानी कि मैं कह सकता हूं जो सोडियम है वो क्लोरीन को क्या कर रहा है, रिड्यूस कर रहा है। इलेक्ट्रॉन ले तू, तो इलेक्ट्रॉन ले तू रिड्यूस हो, तो खुद तो क्या हो गया, ये इलेक्ट्रॉन दे करके लॉस कर करके ऑक्सीडाइज हो रहा है, लेकिन किसी को करवा रहा है, इलेक्ट्रॉन दे करके रिड्यूस करवा रहा है, तो ये खुद कैसे बिहेव करेगा, एक एजेंट बन जाएगा। किसका एजेंट बन जाएगा, क्लोरीन को इलेक्ट्रॉन देने वाला। तो क्या हो गया ये, reducing agent, क्लोरीन को रिड्यूस करने वाला एजेंट। एजेंट कौन सा हो गया, रिड्यूसिंग, लेकिन खुद क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज। तो जब कोई काम करवा रहा है तो वो एजेंट होते हैं, that is called reducing agent. तो सोडियम एक ही टाइम पर क्या हो गया, इसका oxidation हो रहा है और साथ साथ में क्या हो गया, ये reducing agent. ये सेम टाइम पे क्या हो गया, इसका reduction हो रहा है। अब इसकी तरफ से बात करें तो ये इलेक्ट्रॉन छीन रहा है, इसके, इससे इलेक्ट्रॉन छीन रहा है तो इसको ऑक्सीडाइज कर दे रहा है, तो ये एजेंट की तरह काम कर रहा है, इसको ऑक्सीडाइज करने वाला एजेंट, तो ये इसको ऑक्सीडाइज कर दे रहा है, क्लोरीन इसको ऑक्सीडाइज करवा रहा है, तो ये क्या हो गया, oxidising agent. बच्चा बहुत कंफ्यूज होता है यहां पर, ये दोनों शब्द एक नहीं है, ठीक है। ऑक्सीडाइजिंग के साथ क्या जुड़ेगा, ध्यान रखना इस चीज का, oxidation के साथ क्या जुड़ने वाला है, reducing agent, और reduction के साथ क्या जुड़ेगा, oxidising agent, ठीक है। जो, जो जिसके साथ reduction होता है वो oxidising agent होता है, जिसके साथ ऑक्सीडाइजिंग oxidation होता है उसके साथ reducing agent होता है। ध्यान रखना, ये वन मार्क्स क्वेश्चन में क्वेश्चंस आ सकते हैं। यहां तक अगर बात क्लियर होगी तो हमारा titration में भी यही होने वाला है, एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, एक इलेक्ट्रॉन देगा, तो वहां क्वेश्चन उठ सकता है यहां से देखो क्वेश्चन कैसे उठेगा, अभी पूरा समझा दूं फिर क्वेश्चन बनाऊंगा। कौन इस titration में कौन reducing agent है, इस titration में कौन किसका oxidation हो रहा है, इस titration में किसका reduction हो रहा है, इस titration में किसका कौन रिड्यूस, oxidising agent की तरह काम कर रहा है। तो ये पता होना चाहिए कौन इलेक्ट्रॉन दे रहा है कौन इलेक्ट्रॉन ले रहा है, तो उसका क्या है जो क्वेश्चंस बनेंगे वन मार्क्स वाले वो बहुत इजीली कर ले जाओगे। बात समझ में आ गई, क्लियर? तो आओ देखें यहां पर अब आगे क्या है हमारे पास, टाइप्स ऑफ redox titration. जैसे मैंने बताया कई सारे टाइप्स के होंगे। permagnate titration काफी इंपॉर्टेंट है, आयोडीन titration, इसको भी हम लोग देख लेंगे, ठीक है। तो फिलहाल अपना परमैंगनेट आज कवर करेंगे हम लोग, then iodine, then dichromate, then cerimetry, potassium bromate titration with potassium iodide. मतलब कौन सी चीज हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं उसके हिसाब से इसके नेम दे दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पे हम परमैंगनेट का इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पे हम लोग आयोडीन का इस्तेमाल करेंगे, क्लियर है। तो आओ फटाफट देखते हैं permagnate titration और परमैग्नोमेट्रिक titration. अब परमैंगनेट के लिए सबसे पहले तो इसका फॉर्मूला याद करो, के एम एन ओ फोर है ना, पोटेशियम परमैंगनेट। एक डाइक्रोमेट भी होता है, उसकी बात अभी हमने यहां नहीं कर रहे, कंफ्यूज मत होना उससे। Titration involving permanganate oxidation is a special case of oxidimetry. इसको हम लोग ऑक्सीडीमेट्री भी कहते हैं, यानी कि हम यहां लिख सकते हैं ऑक्सीडीमेट्री, ठीक है ना, एक और नाम आ गया इसका, ठीक है। In which solution of KMnO4 is used as an oxidant. देखो ये क्या है, ऑक्सीडेंट, मतलब अब देखो यहां पर एक और चीज ले लेते हैं, जो oxidising agent होते हैं इनको हम लोग ऑक्सीडेंट भी कहते हैं और इसको हम लोग रिडक्टेंट भी कहते हैं। जो oxidising agent होंगे उसको हम ऑक्सीडेंट, जो reducing agent होंगे उसे हम रिडक्टेंट भी कहते हैं, ठीक है ना। तो यहां लिख लेंगे reducing agent के साथ रिडक्टेंट और oxidising agent के साथ ऑक्सीडेंट, एजेंट के साथ लिखना है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो ये मेरा क्या हो गया, ऑक्सीडेंट हो गया। अब आयनाइजेशन ऑफ KMnO4, KMnO4 को जैसे डालोगे तुम सॉल्यूशन में ये ब्रेक कर जाता है, K plus और MnO4 minus. अब सारा खेल यहां से स्टार्ट होता है, समझते जाना बात को। ये तो बड़ा सिंपल है, तोड़ लोगे ना, जैसे भाई NaCl को तोड़ते हो किसमें, Na plus plus Cl minus, ठीक है। वैसे यहां पे किसको तोड़ देना है, KMnO4 को तोड़ देना है, K plus और MnO4 minus, ठीक है। बात समझ में आ गई। अब क्या कह रहा है, the ability of KMnO4 solution to oxidize is due to the conversion of the MnO4। ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, इसको मैं यहां सही कर देता हूं। दिस इज MnO4 and minus, ठीक है। तो क्या कह रहा है, the ability of KMnO4 solution to oxidise, इसकी ऑक्सीडाइज करने की क्षमता, एबिलिटी है, क्योंकि जो MnO4 है, ठीक है ना, जो MnO4 है वो अलग-अलग मीडियम में अलग-अलग चीजों में कन्वर्ट हो जाता है। जब मीडियम न्यूट्रल रहता है तो ये परमैंगनेट से मैग्नेट आयन में बदल जाता है, ये परमैंगनेट आयन हो गए। जब एसिडिक होता है तो परमैंगनेट से मैग्नस आयन में बदल जाता है, Mn2 plus, ठीक है ना, एसिडिक सॉल्यूशन में। जब अल्कलीन और कई बार थोड़ा बहुत न्यूट्रल होता है, वरना इसको अल्कलीन के लिए याद रखेंगे, अल्कलीन हो या न्यूट्रल, न्यूट्रल भी कई बार कर जाता है इस तरीके से, बट अल्कलीन के लिए ज्यादातर याद रखेंगे। जब अल्कलीन होता है तो ये MnO2 manganese dioxide में बदल जाता है, ठीक है। अब हम लोग केवल किसका इस्तेमाल करेंगे, हम जो अभी आज पढ़ने वाले हैं, एक तो लेंगे एसिडिक मीडियम, और किस तरीके से देखो इसने क्या किया है, खुद क्या हो गया, यहां पे तुमको वो निकालना आता है, देखो यहां पर MnO4 minus, इसका मैं oxidation नंबर निकालना आता है, Mn का oxidation number X plus O कितने हैं, 4, इसका oxidation नंबर कितना होता है माइनस टू, ओवरऑल माइनस वन, पूरे के ऊपर चार्ज कितना है माइनस का वन, तो X की वैल्यू कितनी आ गई माइनस वन, और ये माइनस माइनस प्लस का eight, that's equal to plus का सेवन, तो यहाँ इसके ऊपर चार्ज कितना आ गया प्लस का सेवन, यहाँ कितना है प्लस का टू, जो ऊपर चार्ज होता है वही तो oxidation नंबर होता है। अब ये प्लस सेवन से प्लस का टू हो गया, इलेक्ट्रॉन क्या हुए गेन किए ना इसने, क्या कर लिया इसने प्लस सेवन से प्लस टू में आ गया ये, ठीक है ना। तो जब इसने इलेक्ट्रॉन गेन किए हैं तो किसी से छीने होंगे, किसी को ऑक्सीडाइज कर दिया होगा। यहां इसने 5 इलेक्ट्रॉन देखो गेन कर रहा है, प्लस सेवन से प्लस सेवन से कहां जा रहा है प्लस टू, पांच इलेक्ट्रॉन गेन कर लिए तो किसी से खींचे होंगे, और जिससे इलेक्ट्रॉन छीने होंगे वो क्या हो गया होगा ऑक्सीडाइज। तो कैसा बिहेव कर रहा है ये, oxidising agent या ऑक्सीडेंट की तरह। तो ये वाला पार्ट हम यहाँ पे लेंगे, ठीक है ना, करने को बहुत सारा डिटेल में, लेकिन हमारे पास redox titration बोल करके टॉपिक में छोड़ दिया गया है, तो हम खास चीज पढ़ेंगे उसके अंदर। अब आओ देखते हैं इसका थोड़ा सा इंडिकेशन के बारे में, इंडिकेटर के बारे में तो बात समझ लेते हैं। In acidic solution permanganate to manganese ion, हो क्या रहा है, solution containing permanganate ions in oxidise state, ये अभी कैसा है ऑक्सीडाइज स्टेट, प्लस टू और प्लस सेवन ये ऑक्सीडाइज फॉर्म में है, जितना ज्यादा प्लस का चार्ज उतना ज्यादा oxidise. Are purple in colour, ये इस स्टेट में ये जो होता है इसका कलर क्या होता है पर्पल होता है, इस रूप में ये पर्पल होता है, ठीक है। Solution of salt containing M N two plus जो कि reduce KMnO4 ion are colourless, ये जो पार्ट है इसका ये कलरलेस होता है, समझते जाना।
यानी कि जैसे ही ये यहां से यहां कन्वर्ट हो जाएगा तो जो पिंक या पर्पल कलर, पिंक या पर्पल कलर कलरलेस हो जाता है। यही इंडिकेशन हो गया इसका। कैसे आप समझते हैं? Okay, colourless, hence a permanganate solution is decolorized when added to the solution of reducing agent. ये पूरी प्रोसेस समझेंगे तो समझ में आएगा। होता क्या है, ब्यूरेट के अंदर ये भरा हुआ होता है, हम डालते जाते हैं डालते जाते हैं, और ये एम एन टू प्लस में जो reducing agent होता है, ये oxidising agent है, दूसरा एजेंट इसको इसमें कन्वर्ट करता रहता है, तो ये कलरलेस होता चला जाता है। और अंत में जब एनालाइट खत्म हो जाता है तो ये एम एन टू प्लस में कन्वर्ट होता नहीं है, पिंक कलर शो कर देगा। अभी समझेंगे इसको, ठीक है। आ, इसको तो समझ लेते हैं। आपको यहाँ पे इंडिकेशन वाली बात आ गई है, थोड़ा सा इसको हम लोग समझ लेना ज्यादा बेटर। देखो बनाता हूं मैं डायग्राम फटाफट, समझ लो बात को अब, ठीक है। इसके अंदर हमने भरा हुआ है पिंक कलर का, पिंक कलर ले लें, ये देखो इसके अंदर क्या है, M N O four minus. वैसे पूरा कर सकते हैं, के भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने आयनिक फॉर्म में ले लिया। देखो ये है कंप्लीट और ये है इसका आयनिक फॉर्म, ठीक है। और इसके अंदर है कलरलेस ऑक्सैलिक एसिड। क्या लेंगे हम लोग, ऑक्सैलिक एसिड। इसके अंदर हम लोग एक चीज और ऐड करते हैं, और वो चीज क्या होती है, एच टू एस ओ फोर। ये क्या काम करता है, इसको एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करवाता है, है ना, एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करवाएगा एच टू एस ओ फोर। अब होगा क्या, जैसे ही ये एम एन ओ फोर नीचे आएगा, जैसे ही ये ड्रॉप बाय ड्रॉप गिरेगा, देखो यहां पे आया ये, ये ड्रॉप से गिरा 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 गिरा, और जैसे ही अंदर गया गायब। कैसे गायब हो गया, जो ऑक्सैलिक एसिड है, जो ऑक्सैलिक एसिड है एम एन ओ फोर माइनस को जब ये ऑक्सैलिक एसिड है, पूरी रिएक्शन दिखाऊंगा मैं, ऑक्सैलिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो किसमें बदल जाता है ये एम एन टू प्लस में। अब ये तो है कैसा, पर्पल, ये कैसा है, ये तो भैया कैसा पर्पल कलर का है, बट ये कैसा है, ये कलरलेस है, ये कैसा है, कलरलेस है। अब धीरे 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 ये नीचे गिरता जाएगा गिरता जाएगा, जैसे ही सारा का सारा ऑक्सैलिक एसिड खत्म होगा और जैसे ही अगली बूंद इसकी गिरेगी वो एम एन टू प्लस में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा और सोल्यूशन कैसा हो जाएगा, ये अल्टीमेटली फिर से ये कैसा हो जाएगा, पिंक आ जाएगा ये, ठीक है ना। ऑक्सैलिक एसिड जहां खत्म तो इसका इसमें कन्वर्ट होना बंद, इसकी एक बूंद भी एक्स्ट्रा गिरेगी, सोल्यूशन कैसा हो जाएगा, पर्पल, जो शो कर देगा कि ये पूरा क्या हुआ, कंज्यूम हो गया है, titration मेरी खत्म हो गई है। बात समझ में आ गई। तो ये सेल्फ इंडिकेटर है। एम एन ओ फोर क्या है, सेल्फ इंडिकेटर, खुद ही इंडिकेट करेगा कि हाँ रिएक्शन खत्म हो गई है, कि ऑक्सैलिक एसिड खत्म हो गया, अब चलो कैलकुलेशन कर लो। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो देखो यहाँ पे वही कह रहा है ये, और कोई नई बात नहीं कह रहा है ये। तो कह रहा है of salt containing Mn2 plus reduced MnO ions are colorless, hence a permanganate solution is decolorized when added to the solution of reducing agent. Example oxalic acid, as long as the reducing agent is present in the solution. जब तक reducing agent मौजूद रहेगा, ये जो पर्पल कलर है जैसी ड्रॉप उसमें गिरा करेगी वो कलरलेस हो जाया करेगी। अब the moment there is an excess of KMnO4, जिस मोमेंट पर KMnO4 जो गिर रहा है वो एक्स्ट्रा हो गया, यानी कि ये पूरा फिनिश हो गया, ये फिनिश हो गया और एक एक्स्ट्रा एक्सेस जहां KMnO4 गिरा, ठीक है, जैसे एक्स्ट्रा गिरेगा इट बिकम्स पिंक और पर्पल, वो तुरंत हमको पिंक या पर्पल कलर शो करेगा। Thus permanganate ion can serve as its own indicator specially in acidic solution. Acidic solution जब भी लोगे तो ये खुद एक सेल्फ इंडिकेटर की तरह काम करेगा, लेकिन एसिडिक नहीं लोगे तो हमें इंडिकेटर की जरूरत पड़ सकती है, वो केस हमारे अलग हो जाएंगे। ठीक है, अभी हम इसकी बात कर रहे हैं। तो इसका किस तरीके से सेल्फ इंडिकेटर की तरह बिहेव कर रहा है, ये बात क्लियर समझ में आई। जैसे ही एक एक्स्ट्रा गिरेगा ऑक्सैलिक एसिड खत्म, वो वापस से अपना पिंक शो करेगा, वो अब मैंगनीज आयन में कन्वर्ट नहीं हो रहा है। क्लियर है? आगे आते हैं। ठीक है, ये सारा कॉन्सेप्ट हो गया। यहाँ पर titration विद ऑक्सैलिक एसिड देख लेते हैं भाई। देखो यहाँ पर साफ साफ दिखा रखा है, बूंद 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 गिर रहा है, कलरलेस कलरलेस, और जैसे ही यहाँ पे ऑक्सैलिक एसिड खत्म हो जाएगा ये सॉल्यूशन कैसा हो गया, पिंक का पर्पल कलर का शो होने लगेगा। क्लियर है? इस तरह का पिंक या पर्पल कलर का हमको KMnO4 दिखाई पड़ता है। विद ऑक्सैलिक एसिड इसका फॉर्मूला क्या है, H two C two O four, यानी कि इसका फॉर्मूला कुछ लोगों को नहीं समझ में आता होगा, मैं बता दूं क्योंकि आगे इसका इस्तेमाल भी होगा। C O O H C O O H, ठीक है ना, ऑक्सैलिक एसिड कहते हैं इसको हम लोग, इस टाइप से है ये। ठीक है, KMnO4 solution is standardise, पहले से हम स्टैंडर्डाइज करेंगे, हम सीख चुके हैं पहले स्टैंडर्डाइज क्यों किया जाता है, किस लिए किया जाता है, क्योंकि ये सेकेंडरी वो है मेरे पास सब्सटेंस है against chemically pure oxalic acid. Pure oxalic acid के कंपेयर में इसे क्या कर लेंगे हम लोग, उसके साथ टाइट्रेट करके इसको स्टैंडर्डाइज कर लेंगे। अब procedure, standardize KMnO4 solution by using, पहले सबसे पहला स्टेप क्या होगा, इसे स्टैंडर्डाइज करेंगे यूजिंग सोडियम, ठीक है ना, इसका हम जो H वाला सोडियम, जो इसका ऑक्सलेट का सोडियम साल्ट होता है उसके साथ इसको हम स्टैंडर्डाइज कर लेंगे, because KMnO4 is a secondary standard substance. ये कैसा है, सेकेंडरी स्टैंडर्ड सब्सटेंस, इसको हम पढ़ चुके हैं पहले लेक्चर्स में। टेक एनालाइट, यानी कि एनालाइट मतलब ये रहा हमारा, this is the analyte solution in conical flask. Conical flask में हमने एनालाइट ले लिया। Add H2SO4 to provide acidic medium, H2SO4 डालेंगे जिससे कि मीडियम क्या हो जाए, एसिडिक हो जाए। हीट द सॉल्यूशन, यानी कोनिकल फ्लास्क को थोड़ी देर के लिए हम हीट कर लेते हैं, मतलब इसके अंदर हमने क्या डाला, ऑक्सैलिक एसिड डाला, H2SO4 डाला, फिर थोड़ा सा हीट कर लेंगे 70 डिग्री पे। इससे क्या होगा, जब ये फास्ट गर्म होता है ना तो रिएक्शन बहुत जल्दी होती है, फास्ट रिएक्शन होगी, वरना बहुत धीमी धीमी चलेगी ये। ठीक है, Okay, to accelerate the reaction and titrate against standard K four. उसके बाद हम लोग इसको टाइट्रेट करना स्टार्ट करेंगे। यहाँ से नॉब खोलेंगे, ड्रॉप बाय ड्रॉप बूंद गिरना स्टार्ट होगी, ठीक है, जो कि ब्यूरेट में भरा हुआ है। KMnO4 act as a self indicator, हमको बात पता चल चुकी है। Titration is done till the appearance of pink colour in a conical flask. हम तब तक करते रहेंगे, जैसे ही पिंक कलर आना स्टार्ट होता है तो हम एक ड्रॉप गिरा के बंद करके हिलाते हैं, एक ड्रॉप गिरा के बंद करके हिलाते हैं, वो डिसअपियर हो जाएगा। फिर एक एक बूंद गिराएंगे, हिलाएंगे, ठीक है। हम लोग तीस सेकंड तक देखते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है ऑक्सैलिक एसिड होता है पूरे सोल्यूशन में कहीं दाएं बाएं रह जाता है, तो उसे इधर उधर जाने में थोड़ा टाइम लगता है और फिर रिएक्ट करके फिर वापस से क्या होता है, कलर डिसअपियर हो जाता है। तो 30 सेकंड तक अगर, अगर कलर नहीं किया तो हम मान लेते हैं कि सारा का सारा ऑक्सैलिक एसिड कंज्यूम हो चुका है, ठीक है ना। If pink colour persist for 30 second then the pink colour will be the end point. इस पिंक कलर को हिलाएंगे चला जाएगा तो फिर एक बूंद गिरा लेंगे, हिलाएंगे चला जाएगा तो फिर एक बूंद गिरा लेंगे, बूंद गिराई हिलाया 30 सेकंड तक देखा अब पिंक कलर नहीं जा रहा है, तो यानी कि वो मेरा एंड पॉइंट होगा। जो इनिशियल वॉल्यूम था, जो फाइनल वॉल्यूम था, माइनस करके निकाल लेंगे। तरीका हम लोग पहले सीख चुके हैं। बात समझ में आई? अब इसमें सारा खेल है रिडॉक्स का, तो आप समझ लें जरा रिएक्शन को भी समझ लें। रिएक्शन इन्वॉल्व, कंप्लीट रिएक्शन बेटा देख लो क्या है, KMnO4 sulphuric acid H two C O four, ठीक है ना। तो अभी देखो एक चीज तुम लोगों को बताऊं मैं, तो पहले तुम एक काम करना, KMnO4 H two S O four, ठीक है, H two C O two four, पहले इसके हिसाब से रिएक्शन को बैलेंस करना, पहले केवल इतना याद करना बिना बैलेंसिंग के, फिर एक बार खुद से बैलेंस करने की कोशिश करना, बैलेंस हो जाए तो अच्छी बात, अदरवाइज ठीक है ना। उसके बाद क्या करना है तुमको, यहां पर क्या कहते हैं अपना इसको बैलेंस कर लोगे। क्लियर है बातें? अब देखो बात करें, ये तो होगी कंप्लीट रिएक्शन के के साथ एच के साथ। अगर मैं इसकी आयनिक फॉर्म लिखूं जरा, क्या लिखूं, आयनिक फॉर्म, तो के हटा देंगे यहां से, M N O four minus. अच्छा ये आया कैसे, eight H plus five electron M N two plus four H two. अब तुम कहोगे सर ये तो रटना पड़ रहा है, क्लास इलेवंथ में सीखे हैं हम लोग इसको बैलेंस करना, आओ बताता हूं कैसे, ठीक है। ये ऑक्सीलेट हो गया। अब देखो तुमको एक चीज तो इतना तो याद रखना पड़ेगा बेटा, देखो M N O four minus से क्या हो जाता है, एम एन टू प्लस, इतना तो याद रख लोगे, ये तो याद रखना पड़ेगा। और इसको याद रखना पड़ेगा C two O four two minus, ये किसमें बदल जा रहा है, सी ओ टू में। इतना तो याद रख ही सकते हो, ये सी ओ टू बना दोगे इसका, उसका वो कर लोगे, इतना याद हो गया। अब फटाफट मैं इसको तरीका बताता हूं बैलेंस करने का। titration हमारी खत्म हो चुकी है, रिएक्शन को रटना ना पड़े उसके लिए मैं तरीका बता रहा हूं, बस फटाफट देख लेते हैं इसको हम लोग। देखो यहां पर क्या होगा, M N O four minus और यहां डाल देंगे ये, और ये किसमें आ गया, एम एन टू प्लस। कुछ लोगों को शायद याद आ जाए, अब बात समझना क्या करने जा रहा हूं मैं।
सबसे पहले क्या देखो, ऑक्सीजन देखो, ऑक्सीजन किधर ज्यादा है, इधर ओ के चार एटम है, जिधर ओ ज्यादा है इधर ओ एक भी नहीं है, तो जितने ऑक्सीजन है उतने ही वाटर के मॉलिक्यूल ऐड कर दो। तो कितने ऐड कर दोगे, plus four H two O. जितने सुनते जाना, जितना ऑक्सीजन के एटम उतने ही वाटर मॉलिक्यूल ऐड कर दिए इधर पे। क्लियर। अब इधर पे एच देखो कितने हैं, फोर टू जा एट, एट एच है, तो इधर पे कितने हैं, एट एच प्लस कर दिया, आ गया। अब इलेक्ट्रॉन कैसे आएंगे, इलेक्ट्रॉन वेरी सिंपल, इलेक्ट्रॉन को हम ऐसे देख लेंगे <clears throat> जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था, इसको हम ऐसे भी देख सकते हैं। आ, हाँ तो इसको हम ऐसे देख लेते हैं, इलेक्ट्रॉन को भी सिंपल तरीका से कर लें। देखो यहां पर अगर हम टोटल बात करें तो यहां पर देखो क्या है, हम्म, हम्म, ये देखो यहां पर देखो ये एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, तो ये एक माइनस का इलेक्ट्रॉन यानी माइनस हो गया, ये प्लस के कितने हैं आठ, ठीक है, यहां पर प्लस के कितने हैं दो। अब जरा गौर से देखो, ये माइनस एक कट जाएगा, यहां पर कितना बचेगा, प्लस का सेवन बचा, यहां प्लस के कितने हैं दो, यानी कि हमको पता है यहां पर सात इलेक्ट्रॉन लूज किए हैं, इसमें दो इलेक्ट्रॉन लूज किए हैं, बात समझ रहे हो। तो बैलेंस करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस टू को यानी कि जहां पे प्लस का साइन ज्यादा आ रहा होगा उसी तरफ ऐड करेंगे। कितना ऐड करेंगे, टू से ये पांच ज्यादा है तो हम यहां पर कितना ऐड कर देंगे, फाइव इलेक्ट्रॉन ऐड कर देंगे, क्योंकि oxidation मेथड हो सकता है सब लोगों को ना पता हो। तो सिंपल ध्यान रखो, ऊपर के चार्जेस को ऐड करके दोनों तरफ चार्ज मेरे क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। दोनों तरफ मेरे चार्ज क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। तो बात समझ में आई ना। अभी यहां पर प्लस एट का क्या मतलब हो गया, आठ इलेक्ट्रॉन लॉस, यहां पे कितने हैं, दो इलेक्ट्रॉन लॉस, ठीक है, आठ नहीं था यहां पे माइनस वन था, यहां प्लस का एट था, माइनस नेट कितना आ गया था, प्लस का सेवन, यहां प्लस सेवन है और यहां प्लस टू है, यानी कि मैं देख सकता हूं यहां सात इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ है या दो इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ है। तो अब सात इलेक्ट्रॉन ज्यादा लॉस हो गया ना, तो हम इसको और पांच इलेक्ट्रॉन दे दें अगर, तो लॉस वापस से कितना आ जाएगा, इसको हम पांच इलेक्ट्रॉन और दे दें अगर, तो ये कितना हो जाएगा, वापस से प्लस टू हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। तो यहाँ पे प्लस का फाइव इलेक्ट्रॉन लिख देंगे। क्लियर है बातें, ये बात समझ में आ रही है? क्लियर? रब करूं इसे मैं, ओके। अब इसको ले लेते हैं, C two O four two minus, ठीक है, और ये क्या है, सी ओ टू, अच्छा सी ओ टू है तो हम सबसे पहले तो बैलेंस ही कर लें। यहाँ सी के कितने हैं, दो है ना, अगर ओ के अलावा कोई और दूसरा एटम डिसबैलेंस है तो उसको हम बैलेंस कर लेंगे। यहाँ सी एक है, यहाँ सी दो है, तो इसको टू लिख लेंगे। अब सेम कॉन्सेप्ट, अब देखो जरा यहाँ गौर से देखो, ओ कितने हैं चार, यहाँ ओ कितने हैं चार, ओ तो ऑलरेडी यहाँ क्या हो रखे हैं, बैलेंस है। तो अब ओ बैलेंस है तो ना एच टू इधर ऐड करेंगे ना एच टू इधर ऐड करेंगे, लेकिन एक गड़बड़ है, यहां पर कितने इलेक्ट्रॉन है, माइनस के दो इलेक्ट्रॉन है, यहां पर जीरो है, यानी कि इसके पास दो इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, तो इस तरफ हम लोग दो इलेक्ट्रॉन और दे देंगे तो दोनों तरफ इलेक्ट्रॉन बराबर हो जाएंगे। अब मेरे पास जो रिएक्शन बनेगी, अब देखो है ना, याद आ रहा है कुछ? अब हमें क्या करना होता है, दोनों तरफ से इलेक्ट्रॉन को खत्म करना होता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन बैलेंस जैसे मैथ में करते हैं। याद आ गया? नहीं आया कुछ लोगों को। यहां दो इलेक्ट्रॉन है, ऊपर कितने पांच, दोनों तरफ से इलेक्ट्रॉन काटने हैं, तो यहां मल्टीप्लाई कैसे कर दूं टू का, यहां मल्टीप्लाई कैसे कर दूं मैं फाइव का, और रिएक्शन को एज इट इज लिखना चालू करूं। टू का स्टार्ट लिखूं यहां पे two M N O four minus plus two eight जा sixteen H plus plus two five जा टेन इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये तो हो गया इस तरफ का। अब नीचे वाला भी लिख लेते हैं, यहां पर क्या है फाइव है ना, plus five C two O two O four two minus, ये नीचे वाला लेफ्ट साइड वाला पार्ट ये रहा। अब इसके बाद वाला पार्ट लिख लेते हैं, ठीक है। Two M N two plus plus eight H two O, और इधर क्या है ये फाइव टू जा ten plus ten C O two plus ten electron. तो देखो टेन इलेक्ट्रॉन और टेन इलेक्ट्रॉन, ये दोनों तरफ से क्या हो गया, कैंसिल हो गए। तो नेट रिएक्शन मेरे पास क्या बची, two M N O four minus plus five C two O four two minus plus sixteen H plus gives two M N two plus plus eight H two O plus ten C O two, ठीक है ना। ये मेरे पास नेट रिएक्शन आ गई। तो अब इसमें क्या करना है, मैच कर लो इसको, इस रिएक्शन को मैच करेंगे फटाफट। देखो एम एन ओ टू, मैं आयनिक फॉर्म की बात कर रहा हूं, माइनस यहाँ पे कितने टू है, और ये कितना है, एच के कितने हैं यहाँ पर, H plus H plus five, और ये आ गया आ, ओके, और ये मेरे पास कितना आ गया है, कहाँ गया फाइव, इसको बात करें अगर H two C two O four, ये कितने हैं मेरे पास पांच आ गए। देन मेरे पास क्या है एम एन, एम एन की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर क्या आ गया है टू, और उधर पे क्या है एम एन कितना है टू है, ठीक है। और ये कहता है एट एच टू ओ है, एट एच टू ओ है, टेन सी ओ टू है और टेन सी ओ टू है। बाकी सारी चीजें बैलेंस होगी। अब ये एच डी वाला पार्ट है, ये थोड़ा सा इसका अलग सिस्टम चलता है, ठीक है। तो हमारी मेन इक्वेशन क्या होगी, ये बैलेंस होगी हमारे यहाँ पर। तो इस तरीके से बैलेंसिंग होती है। बैलेंसिंग नहीं सीख पाए तो कोई बात नहीं, इसे रट लेना है, यानी कि मेन इक्वेशन जो है हमको रट लेनी है। इसके बाद तुम्हें ये वाला पार्ट करके, ये वाला पार्ट या तो याद कर लोगे या इसको सीख लोगे इस तरीके से। तो इस तरीके से हमारा permagnate titration कंप्लीट होता है redox titration में, ठीक है। इसके बाद हम लोग आयोडोमेट्री, आईडीमेट्री देख लेंगे, वो बहुत छोटा सा पार्ट है, मेरे ख्याल से पंद्रह बीस मिनट लगेगा, फटाफट समझा दूंगा। लेकिन उससे पहले ये सारे रिएक्शन अच्छे से याद, मतलब कॉन्सेप्ट समझ के रखना, तो उसको हम फटाफट समझा देंगे, उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, बेसिक डिफरेंस कर लेंगे उसका, क्योंकि डिटेल में जाने की हमें बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं है। क्लियर है? तो अब इसके बाद हमें क्या करना है, माइंड Nurture ऐप के बारे में समझना है, ठीक है ना। वो जब titration करेगा तो क्या एंड पॉइंट आएगा और आपका क्या रिजल्ट आने वाला है, यानी कि माइंड Nurture ऐप, जो कि इसी चैनल का ऐप है, यानी कि हमारा ऐप है, जो कि आप ही लोगों के लिए बनाया गया है, जिससे कि आप लोगों की पढ़ाई और अच्छे से हो सके। तो आओ उसके कुछ हम लोग बेनिफिट्स के बारे में समझते हैं कि किस तरीके से वो आपकी एग्जाम में डी फार्मा और एग्जिट एग्जाम में हेल्प करने वाला है। आ जाओ।
तो आओ जानते हैं अपने माइंड Nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है माइंड Nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है। ठीक है, लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, अब देखो यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर, ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। ठीक है ना, वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स। ठीक है ना, ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं। ठीक है, प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे। ठीक है, और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं। ठीक है, और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है, एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे dpharm और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है।
फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है। 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.